दोस्तों, आपसे इसलिए हम बोलते हैं कि अगर आप कहीं ट्रांसफ़र पैसा कर रहे हैं तो हर चीज़ रूल रेगुलेशन आप समझिए, कितना आप आपके अकाउंट में बैलेंस रह रहा है, आप मंथली कितना ट्रांजैक्शन करना है, ये रूल रेगुलेशन आप समझिए। क्योंकि देख रहे हैं ना, इतनी बड़ी कंपनी जो 2009 में लॉन्च की थी ये paytm, paytm चली गई हवा खाने, उसमें अब सब चीज़ बंद हो गया, बैन हो गया, paytm बैन ही हो गया इंडिया से। और कौन किया? भारत सरकार थोड़ी किया है ये, ये भारत सरकार नहीं किया है, ये आरबीआई के द्वारा किया गया है। आरबीआई जो है, आरबीआई के रूल रेगुलेशन के तहत अगर नहीं चलिएगा, या कोई भी माइक्रो फाइनेंस हो, बैंक हो, या कोई प्राइवेट सेक्टर हो जो जो कि यूपीआई के अंडर में काम करती है, तो ये रूल रेगुलेशन अगर नहीं समझिएगा या बैंक नहीं समझेगी तो आरबीआई जो है लात मार के निकाल देगी। ये बोलेगी कि आप बैंकिंग मत करो। इस प्रकार से अगर हमारा बात नहीं मानना है, मेरा रूल रेगुलेशन को फॉलो नहीं करना है, तो ये सब मत करो। अब इस वीडियो में टोटल चर्चा करेंगे और टोटल एक एक पॉइंट के बारे में बताएंगे कि क्या कारण है कि जो कि paytm को बैन कर दिया गया है। इसके पूरे जीवनी के बारे में हम समझेंगे। इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सब नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहेगा। दोस्तों, paytm के बारे में सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट चीज़ जान लेते हैं कि paytm कब स्टार्ट हुआ था। दोस्तों, paytm जो है 2009 में ही स्टार्ट हो गया था। 2009 में जब paytm आया तो paytm में सिंपल लिया जाता था इसको। अभी यूपीआई से थोड़ा बहुत कनेक्ट था और थोड़ा बहुत इसमें काम चल रहा था paytm का, जब paytm लॉन्च हुआ था 2009 में। तो उसके बाद से क्या हुआ कि 2012 में ये एक पेमेंट गेटवे में कन्वर्ट हो गया, जो क्योंकि कंपनी बड़ी हो, होते गई और कंपनी होते गई तो उसके साथ साथ इसका फीचर भी ऐड होते गया। अभी तो बहुत सारा फीचर आ गया है। paytm payment bank भी खाता खुल रहा है paytm में। 2014 में कंपनी सोची कि क्यों नहीं इसका वैलेट बनाया जाए। जैसे कि बैंक है ना, बैंक में आप डायरेक्ट यूपीआई के माध्यम से डायरेक्ट पैसा ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो क्यों ना इसका वैलेट बनाया जाए कि वैलेट जब बनाया जाएगा तो कंपनी को भी फ़ायदा होगी और लोगों को भी फ़ायदा होगी। वैसे बैंक के जो कनेक्शन होता है बिल्कुल अलग रहता है। अब जब आप वैलेट में पैसा रखते हैं तो वो बैंक से कनेक्ट नहीं रहता है, आपका वैलेट में पैसा सुरक्षित रहेगा, उससे आप कुछ खरीदारी कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, लेकिन वैलेट से पैसा किसी और को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। इतना काम वैलेट से, मतलब ऑनलाइन शॉपिंग हो जाता था, रिचार्ज होता हो जाता था, बस इतना ही काम हो जाता था वैलेट से। वैलेट के साथ साथ वैलेट से लोगों को उतना बेनिफिट्स नहीं था और वॉलेट्स का यूज भी लोग नहीं उतना कर रहे थे। तो क्या हुआ कि 2015 में कंपनी फिर से सोची, इसके बारे में मंथन की और सोची कि क्यों नहीं इसका क्यूआर कोड बनाया जाए, क्योंकि क्यूआर कोड जब अपने ग्राहकों को दिया जाएगा तो दुकानदार जो है अपने दुकान के सामने लगाएंगे, तो लोग आएंगे वह वहाँ पे क्यूआर कोड से स्कैन करेंगे। तो क्या होता है पैसा कि जब आपके देखिएगा कहीं paytm का क्यूआर कोड लगा होगा तो उस क्यूआर कोड पे जब आप पैसा डालते हैं ना तो जाता है paytm के पास। अब paytm रिफंड करता है आपके वैलेट में, मतलब ये प्रोसेस तुरंत हो जाता है, एक मिनट से कम ही समय लगता है, ये प्रोसेस हो जाता है। लेकिन सबसे पहले जब आप क्यूआर कोड से पैसा डालते हैं तो उस paytm के पास जाता ही जाता है, तब जा कर के आपके ग्राहक के अकाउंट, जो दुकानदार होते हैं उसके अकाउंट में जाता है। ये प्रोसेस हुआ 2015 में ये लॉन्च हो गया। 2015 के बाद से 2019 में ये बैंक का रूप ले लिया, छोटा बैंक का रूप ले लिया। अब इसमें paytm payment bank के नाम से एक कम एक कंपनी है जो कि इसको टेंडर ले ली और लाइसेंस ली, आरबीआई से लाइसेंस लेकर के ये paytm को जो है बैंकिंग का रूप देने के लिए ये काम करने लगी। और 2019 में इसको क्या की कि बैंक का रूप दे दी दी। अब बहुत सारे लोग हैं जो कि अकाउंट ओपन कराएं, सेविंग अकाउंट ऑनलाइन खुल जाता था, कहीं शॉप पे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ता था, ऑनलाइन प्रोसेस होता था, खाता खुल जाता था। इसमें paytm का जो है एटीएम भी लॉन्च हुआ, जिसमें ट्रांजैक्शन का लिमिट दिया गया पाँच हज़ार रुपया, एक बार में पाँच हज़ार रुपया आप निकाल सकते हैं। इस प्रकार से उसमें मतलब छोटे यूजर के लिए ये सुविधा दी गई। अब क्या हुआ कि बहुत सारे जो अब जब आप जब आरबीआई लाइसेंस देती है बैंकिंग के रूप के लिए तो उसमें आपसे एग्रीमेंट कराती है, जो कंपनी होती है उससे एग्रीमेंट कराती है। अब एग्रीमेंट के अनुसार से उसमें जितने रूल रेगुलेशन होते हैं उसको फॉलो करना पड़ता है कंपनी को। और यही चीज़ कंपनी ने जो paytm है वो रूल को फॉलो नहीं की। पिछले बहुत सा पिछले डेढ़ दो साल से आरबीआई ने गड़बड़ पाई, paytm है उसमें गड़बड़ पाई, paytm में इतना ना ज़्यादा गड़बड़ पाई कि एक दो बार उसको नोटिस भी दी paytm को। नोटिस देने के बाद से कुछ दिन के बाद ये अपना फैसला लिया आरबीआई ने कि इसको बैन ही कर दिया जाए। अब देखिए इस टाइम में क्या हुआ है कि 29 फरवरी तक ये टाइम दिया गया है, क्योंकि ये जो सिस्टम है कुछ सिस्टम बंद कर दिया गया है, इकतीस को बंद कर दिया गया है, इकतीस जनवरी को बंद कर दिया गया, बहुत सारा सिस्टम इकतीस जनवरी को बंद कर दिया गया है। इसमें बहुत सारा सिस्टम है जो कि सेविंग अकाउंट बहुत सारे लोग खुलवा चुके थे, तो इसमें जो जितने भी पैसा है उसको अपना लोग जो है कि दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करा ले करा ले, यानी जितने भी इसके उपभोक्ता हैं वो अपना पैसा को सेव करने के लिए वो paytm payments bank से पैसा निकालने के लिए फरवरी तक टाइम दे दिया गया है। जनवरी में तो ये बंद हो गया, इकतीस जनवरी तक ये बैन हो गया। और लास्ट टाइम जो कि जितने भी सेविंग अकाउंट है, paytm का फास्टैग बहुत सारे लोग अपने गाड़ी में लगवाए हैं, तो फास्टैग अब काम करना बंद हो जाएगा, क्योंकि फास्टैग जो है कि जो paytm का फास्टैग लोग लगवाए हैं वो क्या होता है कि जो टोल प्लाजा होता है, टोल गेट होता है, तो टोल गेट पे जिसके गाड़ी में फास्टैग लगा रहता है, अगर वहाँ पे गाड़ी पहुँचता है तो पहुँचने से पहले ही वहाँ से पैसा कट जाता है जब गाड़ी वहाँ से पार करता है। तो इस प्रकार से होता है किसी भी कंपनी का फास्टैग जब लगवाइए तो। तो उसी प्रकार से फास्टैग जितने सारे लोग लगवाए हैं अपने अपने गाड़ी में, तो उन लोगों का फास्टैग काम करना आज से बंद हो गया है। वो लोग फास्ट टैग अपना यूज नहीं कर सकते हैं। हाँ, अगर फ़ोन पे का फास्टैग लगवा सकते हैं और बहुत सारी कंपनियां हैं जिसका फास्टैग यूज कर सकते हैं, लेकिन paytm का जो है फास्टैग काम नहीं कर सकता है। अब जिनका रिचार्ज भी हुआ है उनका भी ख़त्म हो गया, और पैसा जो है फास्टैग का वो रिफंड भी नहीं होने वाला है। जितना सुविधा है टोटल बंद हो गया है। इसी प्रकार से है फ़ोन पे है, गूगल पे है, जितने भी अमेजोन है, अब व्हाट्सएप में भी आ गया upi transaction. तो जितने भी ट्रांजैक्शन है, अगर आरबीआई के गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करेंगे, आरबीआई से मिलकर काम नहीं करेंगे, तो ऐसा ही हाल होने वाला है जिस प्रकार से paytm का हाल हुआ है। तो आप लोग सतर्क हो जाइए। अगर कहीं भी अकाउंट आप, आप भी खुलवा रहे हैं ना, तो आप लोग बिल्कुल सोच समझ के अकाउंट खुलवाइए, कौन सी कंपनी बैन होने वाली है, कौन सी कंपनी किस प्रकार से काम होने वाली है। अगर कंपनी में पैसा फंस भी जाता है तो किस प्रकार से निकलेगा। मेरा बहुत सारा वीडियो मैं बता, बना करके यूट्यूब पे अपलोड कर चुका हूँ। और जितने भी जानकारी आप लोग को चाहिए, किसी भी प्रकार का आपको जानकारी चाहिए, बैंकिंग से रिलेटेड, फाइनेंसिंग से रिलेटेड, फाइनेंसिंग जॉब से रिलेटेड, जो भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा और दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि हमेशा मैं नया नया अपडेट के साथ नया नया वीडियो आप लोग के बीच में डालते रहता हूँ। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।